अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, क्या आपके भी पासपोर्ट पे इस तरह से बैलेंस शो होता है? ये कौन सा बैलेंस है? क्या आपके ऊपर मुखालफा आया है या फाइन आया है? क्योंकि मैंने चेक किया तो वहाँ पे जीरो जीरो बता रहा है, लेकिन कई भाइयों ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा है कि भाई मेरे पासपोर्ट पे जब मैं चेक किया हूँ अपने पासपोर्ट को तो वहाँ पे बैलेंस बता रहा है, किसी के पासपोर्ट पे 600, किसी के 1100, किसी को 1200, ऐसा कुछ बता रहा है। तो ये क्या चीज़ है, इस वीडियो में आपको चेक करके बताने वाला हूँ ये क्या चीज़ है और इससे क्या आपके ऊपर फर्क पड़ सकता है। क्योंकि बहुत लोग अभी घबराते हैं कि एयरपोर्ट पे जाने के टाइम मुझे जाने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अगर फाइन होगा तो वहाँ पे भरना पड़ेगा, नहीं तो नहीं जा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से इसको चेक कर सकते हैं और आपके पासपोर्ट पे इस तरह से बैलेंस शो होता है या नहीं होता है, फौरन आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हमेशा के लिए ऑल पे क्लिक करके आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन जान सकते हैं, क्योंकि हमेशा इस तरह का वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूं।
अपना पासपोर्ट चेक करने के लिए Absher पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करके अगर आपका अकाउंट पहले से है तो ठीक है, यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करके यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे, यहाँ पे ये ओपन होगा। अगर नहीं है तो अकाउंट बना ले। तो सबसे पहले मैं अपना यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करते हैं। आपके नंबर पे एक कोड आएगा, जो भी नंबर यहाँ पे जुड़ा हुआ है Absher से। तो देख सकते हैं मेरा अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपका Absher ओपन हो गया है। तो सबसे पहले आपको चेक करने के लिए करना क्या होगा, तो मैं आपको चेक करके बता देता हूँ। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रोफाइल है, तो यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। सबसे फर्स्ट में है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे आपको क्लिक नहीं करना है, माई पासपोर्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माई पासपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे जीरो बैलेंस है, यानी अमाउंट डिपॉजिट जीरो है और कुछ भाइयों के पास यहाँ पे बैलेंस होता है। तो काफ़ी लोग घबरा जाते हैं कि भाई यहाँ पे किस चीज़ का बैलेंस हो रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि भाई ने मेरे पास पहले मैसेज किया था, लेकिन बाद में उसने स्क्रीनशॉट भेजा है, तब जाके मैं सोचा हूँ कि इसके ऊपर वीडियो बनाना ज़रूरी है। तो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ यहाँ पे जो बैलेंस शो होता है ये किस चीज़ का है, क्यों शो होता है, क्यों आता है, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो बैलेंस शो होता है ये आपके पासपोर्ट पे बैलेंस डिपॉजिट है, आपके ऊपर फ़ाइन या गरामा या कोई चीज़ का वायलेशन नहीं है। आप लोग टेंशन न लें, बहुत लोग घबरा जाते हैं, तो आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास फ़ाइन आता है तो यहाँ पे शो होता ट्रैफिक वायलेशन, या यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी चीज़ अगर होता है तो इस तरह से अलग हिसाब से आपके इकामा पे आएगा, पासपोर्ट पे नहीं आता है। अगर आप किसी कंपनी में ट्रांसफ़र लेते हैं या आप अपने कफ़ील को इकामा रिन्यू करने के लिए ये बैलेंस पैसा देते हैं और या अपने बैंक के ज़रिए जमा कर देते हैं, लेकिन आपका कफील या आपका कंपनी आपका इकामा या आपका आईडी या छुट्टी या खुर्ज ना है, जो भी हो फीस हो वो नहीं भरता है, तो यहाँ पे वो नहीं बढ़ाता है या नहीं बनाता है, तो वो बैलेंस आपका रिफ़ंड कर दिया जाता है आपके पासपोर्ट पे। आप चाहे तो इस बैलेंस को वापस भी ले सकते हैं, लेकिन जिस बैंक के ज़रिए आपने पैसा डिपॉजिट किया है गवर्नमेंट को, उसी बैंक के ज़रिए आप वापस ले सकते हैं, किसी और बैंक के ज़रिए जल्दी नहीं होगा। तो ये टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये आपके पास डिपॉजिट है, ऐसा कुछ भी नहीं कि आपका खसारा है या आपके ऊपर कुछ फ़ाइन आ चुका है, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर भी कुछ लोगों का सवाल रहेगा कि मैंने कभी डिपॉजिट नहीं किया है किसी चीज़ के लिए, इकामा रिन्यू के लिए या छुट्टी बढ़ाने के लिए, छुट्टी लगाने के लिए, तो किस तरह से मेरे पासपोर्ट पे ये पैसा डिपॉजिट हो गया। तो आप लोग टेंशन न लें, अगर आपके पास ऐसा है फिर भी आपके पासपोर्ट पे डिपॉजिट हो चुका है तो आप टेंशन न लें, आप इसके बारे में बेफिक्र रहे, आपको एयरपोर्ट पे नहीं रोका जाएगा। बहुत लोग सवाल पूछते रहते हैं कि भाई एयरपोर्ट पे रोका जाएगा, तो ये फ़ाइन नहीं है आपके पास, वो आपके पासपोर्ट पे डिपॉजिट बैलेंस है, तो इससे टेंशन की कोई बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये डिटेल मिल गया, ये जानकारी मिल गई। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर पूछें।